जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इंडियन आर्मी का practice set paper discuss करेंगे। पूरे 50 प्रश्नों का ये practice set paper आपका रहेगा। अगर आप भी फौजी बनना चाहते हो तो आज के 50 में से 40 क्वेश्चन का आपके लिए टारगेट रहना वाला है। याद रखिएगा 50 क्वेश्चन रहेंगे, हाई लेवल के क्वेश्चन भी रहेंगे, तो आपके लिए जो टारगेट है 40 क्वेश्चन का रहने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। तो सेक्शन ए से आपके जनरल नॉलेज के क्वेश्चन आएंगे, 15 क्वेश्चन आपके जीके के रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपको पता होना चाहिए। Which country has topped in the medal tally in Tokyo Olympic 2022? 2020 के जो ओलंपिक हुए थे, यानी 2021 में वैसे ये हुए थे, कहां पर हुए थे? टोक्यो जापान में हुए थे। इसमें पदक तालिका में किस देश ने शीर्षक स्थान यानी पहला स्थान प्राप्त किया था? चाइना, जापान, यूएसए या फिर जर्मनी। राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी जो है अमेरिका, इसका राइट आंसर रहेगा। नंबर 2 पर मेरे ख्याल से चाइना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, और दो क्वेश्चन नंबर 2 से पहले आप वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, कौन सा मुगल शासक पढ़ने लिखने में की कला में अनभिज्ञ था, यानी पढ़ने लिखने की कला नहीं जानता था। अनभिज्ञ, अनभिज्ञ था पढ़ने लिखने में। हुमायूं, बाबर, जहांगीर या फिर अकबर। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। पढ़ने लिखने कौन सा मुगल शासक नहीं जानता था? तो कौन नहीं जानता था? अकबर नहीं जानता था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। कौन सा मुगल शासक पढ़ने लिखने में अनभिज्ञ यानी पढ़ने लिखने में नहीं या नहीं जानता था? तो राइट आंसर रहेगा option number D Akbar. Question number 3 है, दिल्ली में जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? Jama Masjid in Delhi was build by Aurangzeb, Shahjahan, Jahangir या फिर अकबर। दिल्ली में स्थित जामा मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? शाहजहां द्वारा करवाया गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, निम्नलिखित विद्वानों में से कौन सबसे पहले भारत आया था? ऑप्शन पर डिपेंड करता है सबसे पहले इनमें से कौन भारत में आया था। Hiuen Tsang, Ibn Battuta, Marco Polo या फिर फाहियान। राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी फाहियान जो है इन, इन चारों में से सबसे पहले भारत आया था या फिर भारत की यात्रा करी थी। क्वेश्चन नंबर 5 आपके सामने, भारत में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा था? Which was the first news publisher published in India? Bombay Time, Bengal Gazette, Bengal Chronicle या फिर द हिंदू। राइट आंसर क्या रहेगा?
Option number B Bengal Gazette जो है जेम्स हिक्की द्वारा क्या था, पहला समाचार पत्र प्रकाशित किया गया था। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, क्रिप्स मिशन ने किसके शासनकाल में भारत का दौरा किया था? The Cripps Mission visit in India during the reign of Lord Irwin, Lord Willingdon या फिर लॉर्ड लिनलिथगो या फिर लॉर्ड वेवेल। जल्दी से बताइए, क्रिप्स मिशन जो है इन्होंने भारत का दौरा जो है किस गवर्नर के काल में करा था? किसके काल में करा था? लॉर्ड लिनलिथगो। किसके काल में? Lord Linlithgow, Lord Linlithgow. Option number C इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, लोकसभा के कितने सदस्यों को स्पीकर द्वारा स्वीकार किए जाने से पहले सरकार में अविश्वास प्रस्ताव का समर्थन करना चाहिए या करना होता है? How many member the Lok Sabha must support a motion of of no confidence in governor government in the government before it can be admit by the speaker? यानी अविश्वास प्रस्ताव पारित करने के लिए लोकसभा में कितने सदस्यों को या कितने सदस्यों की स्वीकृति यानी उनकी उनके पास स्वीकृति होनी चाहिए अविश्वास प्रस्ताव पारित करने के लिए। कितने सदस्यों की? 50 से कितने? 50 से 55 आपको देखने को मिल सकता है। 50 इसका राइट आंसर रहेगा। तो 50 सदस्य चाहिए होते हैं किसके लिए? अविश्वास प्रस्ताव के लिए, क्या करने के लिए? इसे पारित करने के लिए, ऐसे सबमिट करने के लिए। और ये क्वेश्चन आपका जो है इंडियन आर्मी में जीडी और ट्रेडमैन में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आठ है, किस राज्य में पंचायती राज संस्था बिल्कुल नहीं है? Which state has no Panchayat Raj institution at all? Assam, Kerala, Tripura या फिर नागालैंड। पंचायती राज संस्था कौन से राज्य में नहीं है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी नागालैंड। अब ध्यान से सुनना, नागालैंड, मेघालय और साथ में आपका मिजोरम, ठीक है, मिजोरम, ये तीनों ऐसे स्टेट हैं भारत के और साथ में जितने भी यूटी स्टेट हैं उन सभी में पंचायती राज संस्था या पंचायत राज इंस्टीट्यूशन स्थित नहीं है।
क्वेश्चन नंबर नाइन, संयुक्त राष्ट्र महासभा के सदस्य कितने देश हैं? How many countries are member of the UN General Assembly? तो कितने हैं? 193 है। कितने? 193। क्वेश्चन नंबर दस है, ब्राजील में घास के मैदानों को कहा जाता है। ब्राजील में घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? लोनास, पंपास, कंपास या फिर स्टेपिस। तो राइट आंसर क्या रहेगा? ब्राजील के घास के मैदानों को कंपास कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चक्कर शब्द का प्रयोग किया जाता है। द टर्म चक्कर इज यूज्ड इन राइफल चलाना, राइफल शूटिंग, हॉर्स यानी घुड़सवारी में, कुश्ती यानी रेसलिंग में या फिर पोलो में। तो चक्कर शब्द का प्रयोग जो है किसमें किया जाता है? पोलो में प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह, आपके द्वारा कंप्यूटर में डाली जाने वाली सूचना कहलाती है। The information you put into the computer is called it fact, data, file या फिर डायरेक्टरी। तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी डाटा इसका राइट आंसर रहेगा। यानी कोई भी इंफॉर्मेशन या फिर जो डाटा होती है, माफ करिए सूचना जो होती है यानी इंफॉर्मेशन जो होती है, इसे हम कंप्यूटर में इनपुट करेंगे या फिर डालेंगे तो ये क्या बन जाएगी? ये एक प्रकार की डाटा बन जाएगी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? The population density of Indian India as per census 2011 is, तो 2011 के अनुसार भारत की जनसंख्या घनत्व जो है कितना है? तीन सौ बयासी, कितना? तीन सौ बयासी है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, who is called the Napoleon of India? Bharat का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को, चंद्रगुप्त को, अशोका को या फिर हर्षवर्धन को? भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह और जीके का लास्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? Which river cross the crosses the equator with Amazon, Congo, Nile या फिर ओरिनोको?
तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूमध्य रेखा को या इक्वेटर लाइन को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? द कोंगो रिवर है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। चलिए जल्दी से आपको बताना है जीके के 15 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके राइट थे। सेक्शन बी से आपके आते हैं जनरल साइंस के 15 क्वेश्चन, जो कि 16 से 30 आपके रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, गन मेटल का अवयव कौन से है? तो गन मेटल में कौन से इंग्रेडिएंट जो है डाले जाते हैं? Iron tin zinc, copper tin zinc, iron bronze tin, iron zinc titanium. Right answer क्या रहेगा? तो राइट राइट आंसर रहेगा option number B, copper tin zinc जो होता है ये गन मेटल का मिश्रण होता है। अब याद रखें कॉपर जो होती है 88% होती है, टिन जो होती है 10% होती है और जिंक जो होती है 2% के आसपास होती है गन मेटल में। क्वेश्चन नंबर 17 है, किस हार्मोन में आयोडीन होता है? Which hormone contain iodine, adrenaline, insulin, testosterone या फिर थायरोक्सिन। किस हार्मोन में आयोडीन पाया जाता है? तो थायरोक्सिन थायरोक्सिन हार्मोन में आयोडीन पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, मानव शरीर की प्रत्येक कोशिका में ऑक्सीजन का परिवहन किसके द्वारा होता है? Oxygen is transported to every cell of the human body by red blood cell, blood platelets, WBC यानी ब्लड ब्लड सेल या फिर हार्मोन। ऑक्सीजन का परिवहन जो है ये कौन करता है? ये करता है आपका हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो है किसमें पाया जाता है? आरवी माफ करिए आरबीसी में यानी रेड ब्लड सेल में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, त्वचा रोग कौन सा है? इनमें से कौन सा रोग त्वचा रोग है? Which is a skin disease, खून की कमी, प्लेग्रा, अस्थिमृदा, सूखा रोग यानी रिक्टिस, ऑस्ट्रोमलेशिया और रिक्टिस। तो ध्यान से देखोगे ऑप्शन नंबर बी प्लेग्रा जो होता है, ठीक है, प्लेग्रा जो होता है ये आपका एक प्रकार का स्किन या फिर त्वचा का रोग होता है। क्वेश्चन नंबर 20 है, पादप कोशिका भित्ति बनी होती है। पादप कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? Plant cell wall is made up of cellulose, glucose, fructose या फिर सुक्रोज। राइट आंसर क्या रहेगा? पादप कोशिका जो होती है ये किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 21 प्लेग किसके कारण होता है? जो प्लेग नामक बीमारी होती है ये किसके कारण होता है? वायरस, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया या फिर फंगस यानी फंगी। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, बैक्टीरिया यानी जीवाणु के कारण जो होता है ये आपका कौन सा रोग होता है? प्लेग रोग होता है। क्वेश्चन नंबर 22 है, विश्व का सबसे बड़ा अभ्रक उत्पादक देश कौन सा है? The lead leading mica producer in the world is America, USSR, Japan या फिर चाइना। अब याद रखें, बात हो रही है अभ्रक की। कुछ साल पहले जो है भारत जो है अभ्रक का या अभ्रक का यानी माइके का सबसे अधिक उत्पादन करता था, पर अब जो है चाइना जो है इस नंबर पे क्या हो गया, नंबर वन हो गया। तो अभ्रक का सबसे अधिक उत्पादन या सबसे बड़ा उत्पादक जो है यह चाइना है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, कास्टिंग सोडा है। तो कास्टिंग सोडा कौन सा है? Sodium chloride, sodium carbonate, sodium hydroxide या फिर इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। कास्टिंग सोडा जो होता है इसे सोडियम हाइड्रोक्साइड भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, bell metal is alloy of bell धातु किसका मिश्र धातु होती है? बेल धातु जो होती है किसका मिश्र धातु होती है? ब्रॉन्ज और निकल की, जिंक और कॉपर की, टिन और कॉपर की या फिर निकल एंड कॉपर की। राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, टिन और कॉपर का मिश्रण होता है बेल धातु। और इसका मिश्रण जो होता है वन अनुपात एक अनुपात चार के मिश्रण में होता है, यानी कॉपर का एक आएगा और माफ करें टिन का एक अनुपात और कॉपर के चार अनुपात आएंगे, या फिर बीस परसेंट और कितना अस्सी परसेंट, ठीक है, इस तरह से होगा बीस परसेंट और अस्सी परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु बम किस सिद्धांत पर आधारित है? एटम बम, एटम बम माफ करें, atom bomb is based on the principle of nuclear fusion, nuclear fission, both A and B या इनमें से कोई नहीं। तो परमाणु बम जो होता है किस पर करता है? न्यूक्लियर फ्यूजन पर करता है, यानी option number B nuclear fission इसका राइट आंसर रहेगा। और फ्यूजन जो होता है किसमें होता है? हाइड्रोजन बम में होता है। और कह सकते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन जो होता है ये आपका सूर्य में भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में फिक्सर के रूप में प्रयुक्त होने वाला रसायन होता है। The chemical used as a fixer in photography is borax, sodium thiosulphate, sodium sulphate, ammonium persulphate. Photography में फिक्सर का प्रयोग किया जाता है, यानी फिक्स, फिक्सर के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है, या किस रासायनिक का प्रयोग किया जाता है? तो यह किया जाता है किसका? सोडियम थायोसल्फेट। सोडियम थायोसल्फेट का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सताइस है, एक वाइट में कितने विट होते हैं? How many white are there in one white, how many whites are there in one white? तो एक वाइट में कितने विट होते हैं? आठ विट आपके होते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, कौन सी ग्रंथि नहीं है? Stomach, liver, kidney, pancreas. Stomach, liver, kidney या फिर पेनक्रियास। तो ऑप्शन नंबर ए स्टॉम्च इसका राइट आंसर रहेगा। स्टॉम्च होती है, इसे हम पेट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पेट भी कहते हैं, हिंदी में पेट कहते हैं, ठीक है, इंग्लिश में स्टॉम्च कहते हैं। तो याद रखें पेट जो होती है ग्रंथि नहीं होती है। हो सकता है ऑप्शन में कुछ और भी दिया हो, ठीक है, इंग्लिश में आपको स्टॉम्च ही दिया हो पर हिंदी में कन्वर्ट करके कुछ और ऑप्शन में डाला हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनतीस है, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, the but studies in meteorology. Meteorology में किसका अध्ययन किया जाता है? मिट्टी, मौसम, समय या फिर आर्द्रता का। तो मेट्रियोलॉजी में मौसम यानी वेदर का क्या किया जाता है? अध्ययन किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन जनरल साइंस का, कार्बन और हाइड्रोजन के यौगिक कहलाते हैं। The compound of carbon and hydrogen are called it, क्या कहा जाता है? हाइड्रोकार्बन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोकार्बन इसका राइट आंसर रहेगा। अब जल्दी से बताइए जनरल साइंस के पंद्रह क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके राइट थे। फिर से बोलता हूं, जनरल साइंस, जीके, मैथ और रीजनिंग। रीजनिंग को छोड़ दो, जनरल के पंद्रह में से अगर आपके बारह से अधिक सही होते तब अच्छा है, पंद्रह में से जनरल साइंस के बारह से सही होते तब अच्छा है, मैथ के भी अगर आपके पंद्रह से बारह सही होते हैं, ठीक है, हर सब्जेक्ट में आपको बारह से अधिक लेने हैं, बारह से कम सही हो रहे हैं, तो उस सिलेबस की अच्छे से तैयारी करो कि आपके जितने भी क्वेश्चन आप किसी भी वीडियो से टेस्ट लगाओगे तो आपका जो है स्कोर बारह से ऊपर जाना चाहिए। नेक्स्ट रीजनिंग के क्वेश्चन है, जल्दी से करवाता हूँ। मैन बायोग्राफी, मैन जो है बायोग्राफी से संबंधित है, तो नेशन जो होगा किससे संबंधित होगा? लीडर से, पीपल से, Geography से या फिर हिस्ट्री से। अब ध्यान से पढ़ना, मैन बायोग्राफी, मैन बायोग्राफी तो नेशन जो होगा, नेशन आपका किससे? हिस्ट्री से रहेगा, हिस्ट्री से रहेगा। अब हिंदी में बता देता हूं, मनुष्य जो है, ठीक है, मनुष्य जो है ये आत्मकथा, मनुष्य आत्मकथा से, तो राष्ट्र जो है, राष्ट्र किससे रहेगा? राष्ट्र जो है इतिहास से संबंधित रहेगा। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 25 is related to twenty one twenty five in the same way of the 36 is related to, तो 25 गुणा 5 कितने? 125, 36 गुणा 6 कर दोगे तो छः छः के छत्तीस, तीन कैरी, छः तीन अठारह, उन्नीस बीस और इक्कीस कितना? 216 इसका राइट आंसर रहेगा। दाएं से ग्यारहवें अक्षर के बाएं छठा अक्षर कौन सा होगा? बाएं से राइट आंसर, ठीक है। एबीसी लिखो, मैं एबीसी नहीं लिखूंगा, जल्दी से आपको बताऊंगा। अब यहां से ए और यहां से जेड, ये आपका लेफ्ट साइड, ये आपका राइट साइड बोलता है दाएं से, यानी आपके कौन से राइट साइड से, राइट साइड से आपको शुरू करना है। राइट साइड से यानी जेड से शुरू करो, ग्यारहवें अक्षर पर जाओ तो ग्यारहवां अक्षर क्या आएगा? ग्यारहवां अक्षर आएगा आपका पी। पी जो है ये ग्यारहवां अक्षर है, बोलता ग्यारहवें अक्षर के बाएं ओर, तो बाएं कहाँ है? इस ओर है, यानी ए के साइड जो है, ठीक है, इस ओर जाइए, आपकी बाईं साइड है तो बाईं तरफ जाइए। फिर पी से, पी से शुरू नहीं करना है, पी से बाद, पी के बाद पी से पहले आता है ओ, ओ से शुरू करोगे ओ आपका पहला आएगा, तो ओ से शुरू करोगे एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पाँच पर आपका के आएगा और नंबर छः पर आपका जे आएगा, तो छठे स्थान पर कौन रहेगा? जे जो रहेगा छठे स्थान पर रहेगा, तो ऑप्शन नंबर सी रहेगा। अब इसलिए एबीसी नहीं लिखी, ज़्यादा टाइम लगेगा तो वीडियो लंबी चली जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन एक क्वेश्चन कोड बैक, ठीक है, बैक के लिए ये कोड यूज हो रहा है, काइट के लिए ये कोड यूज हो रहा है, तो वीट के लिए बताना है, ठीक है, वीट के लिए वी ए सी के पाँच नौ एक चार, फिर काइट के लिए के टी ए आठ सात छः, ठीक है, बी के लिए क्या पाँच यूज हो रहा है, ई के लिए कौन सा, ई के लिए छः यूज हो रहा है, ए के लिए देखो, ए के लिए नाइन यूज हो रहा है, टी के लिए देखो, टी के लिए सात यूज हो रहा है, पाँच छः नौ सात कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर ए है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। अब बोलता है प्लस जो है, प्लस का मतलब मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई का मतलब माइनस है, भाग का मतलब प्लस है और माइनस का मतलब जो है भाग है। अब करो जल्दी से, दो सौ अट्ठासी माइनस है, माइनस को क्या बोल रहा है? माइनस को बोल रहा है कि भाग है, तो भाग कितना आ जाएगा? बत्तीस आ जाएगा, बत्तीस प्लस प्लस है तो प्लस को क्या बोल रहा है? प्लस को बोल रहा है ये मल्टीप्लाई है, प्लस का मीनिंग जो है मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई छः करो और फिर जो है मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई को क्या बोल रहा है? मल्टीप्लाई को बोल रहा है ये माइनस है, उसके बाद पैंतालीस आएगा, पैंतालीस के बाद भाग है और भाग को बोल रहा है कि भाग जो है ये प्लस है, प्लस कर दोगे नाइन, अब सॉल्व करो, अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी बटा बत्तीस बटा छः माइनस पैंतालीस गुणा नौ, किस तरह से काटोगे तो ध्यान से देखो, किस तरह से कटेगा, काट दो दो से, दो से कट जाएगा सोलह और दो से कट जाएगा छः, आ जाएगा कितना, तीन आ जाएगा। अब ध्यान से देखोगे सोलह से आपका दो सौ अट्ठासी कट जाता है, सोलह अठारह, सोलह अठारह कितने होते हैं, दो सौ अट्ठासी होते हैं, तो ये अठारह से कट गया, ठीक है। आपके पास है अट्ठारह गुणा तीन माइनस पैंतालीस प्लस नौ, अट्ठारह तें कितने होते हैं, अठारह तें कितने होते हैं जल्दी से, अठारह तें चुरंजा आपके होते हैं, चुरंजा माइनस पैंतालीस प्लस नौ, प्लस के नौ और प्लस के चुरंजा दोनों को प्लस कर दोगे कितने हो जाएंगे, आपके तिरसठ हो जाएंगे। तिरसठ माइनस पैंतालीस करोगे कितने हो जाएंगे, तिरसठ माइनस पैंतालीस करोगे कितने हो जाएंगे, कितने बचेंगे आपके पास, बचेंगे अट्ठारह, तो अट्ठारह जो रहेगा आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मैथमेटिक के क्वेश्चन रहेंगे, फिर से आपको बता रहा हूँ मैथमेटिक के क्वेश्चन आपको खुद का टेस्ट लगाना है, मेरी तरह करना चाहो तो कर सकते हो, मैं आपको कुछ अलग तरीकों से ही करवाऊंगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, किसी संख्या को 125 से भाग देने पर शेषफल 16, माफ करें 125 से भाग देने पर भागफल 16 शेषफल 11 हो तो संख्या क्या होगी। बोलता है भाग दिया 125 से, भागफल कितना बचा 16 और शेषफल कितना बचा है। जब भी आपको कुछ भागफल दिया हो, ठीक है, भाग जिस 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 भी संख्या से भाग दिया हो वो दी हो, भागफल दिया हुआ और शेषफल दिया हो, तो भागफल जो दिया होता है, ठीक है, माफ करिए, जिस संख्या से भाग दिया होता है, जिस संख्या से भाग दिया होता है, जैसे 225 से भाग दिया होता है और भागफल आपको दिया है, तो संख्या को भाग वाली संख्या को भागफल से मल्टीप्लाई कर दो, यानी 125 को मल्टीप्लाई कर दो 16 से और प्लस कर दो, यानी शेषफल जो होगा प्लस कर दो। इसमें 125 को 16 से मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, ये आपका आ जाएगा 2000। कितना आ जाएगा, 2000 आ जाएगा, ठीक है। मल्टीप्लाई आप कर सकते हो, प्लस 11 कर दोगे कितना आ जाएगा, 2011 आपका राइट आंसर आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। फिर से आपको बता देता हूं, 125 से किसी संख्या को भाग करोगे शेषफल कितना है, माफ करें भागफल कितना है 16 है, शेषफल आपका 11 है। भाग वाली संख्या दी हुई है 125, भाग वाली संख्या को भागफल से मल्टीप्लाई कर दो और शेषफल में प्लस कर दो, राइट आंसर आपके पास आ जाएगा। क्वेश्चन है सबसे छोटी वर्ग, सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात करो, सबसे छोटी वर्ग संख्या ज्ञात करो जो 12, 10, 12, 15 और 18 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। कुछ नहीं करना है, 10, 12, 15, 18 काटो इनको, दो से कटेंगे 5, 6, 15, नौ तिया अट्ठारह, ठीक है। फिर दो से काटो 5, 3, 15 का 15, 9 का 9, 3 से काटो 5, 3 कट गया 5 और 3, फिर 3 से काटो 5 से कट जाएगा और पाँच, ठीक है, पाँच से पूरा, ठीक है, पाँच से कट जाएगा, पाँच पाँच रहेगा। तो यहाँ आपके पास क्या आया, दो मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई तीन मल्टीप्लाई फाइव। अब कुछ नहीं करना है, पूर्ण वर्ग बोला हुआ है तो आपको इनके जोड़े बना लेने हैं। दो का वर्ग आ गया, तीन का वर्ग आ गया और पाँच का कोई वर्ग नहीं है, साथ में पाँच के साथ एक और पाँच लगा लो। जब भी आपको याद रखने होंगे सबसे छोटा वर्ग, पूर्ण वर्ग, कोई भी वर्ग पूछा होगा तो उन्हें जो है आपको जोड़ों में कन्वर्ट कर लेना है। एक दो का जोड़ा बन गया, एक तीन का जोड़ा बन गया, पाँच एक ही था, पाँच को एक और लेने के लिए हमने पाँच का भी जोड़ा बना दिया, ठीक है, पाँच का भी जोड़ा बना दिया, दो गुणा तीन गुणा, माफ कीजिएगा, इन सभी के जोड़े बना दे। अब इन्हें मल्टीप्लाई कर दो, दो गुणा दो कितने होते हैं, चार होते हैं, तीन सौ तीन करोगे कितने होते हैं, नौ होते हैं, पाँच को पाँच से करोगे कितने होते हैं, पच्चीस होते हैं। अब पच्चीस सौ का कितना होता है, सौ होता है, और सौ मल्टीप्लाई नौ कितना होता है, नौ सौ होता है, और नौ सौ आपका आंसर था। याद रखें ये वर्ग जो है, ठीक है, वर्ग इसलिए बोला हुआ है कि जब भी आपको सबसे छोटी संख्या का वर्ग सबसे बड़ी संख्या का वर्ग बोला होगा तो जो भी आपके पास ये आएंगे, ठीक है, ये आपके पास शेषफल आएंगे या फिर दो आप काटोगे एलसीएम में तेरह आते हैं, इनका आपको जो है फ्रैक्शन बना लेना है या फिर कह सकते हैं इनका भी एक वर्ग बना लेना है। जैसे इसका जोड़ा आ गया, इसका जोड़ा आ गया, पाँच एक ही था तो पाँच का जोड़ा बनाने के लिए पाँच एक और मल्टीप्लाई करने पड़ेगा, तो पाँच का जोड़ा बन गया। राइट आंसर आपके पास आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपल है, बोलता सोमवार, मंगलवार, बुधवार का औसतन तापमान पैंतीस डिग्री है और मंगलवार, बुधवार और गुरुवार का औसतन तापमान बैतालीस डिग्री है, तो गुरुवार का तापमान इकतीस डिग्री हो तो सोमवार का तापमान क्या रहेगा? जल्दी से करिए। अब जल्दी से देखिए, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे तीन दिन का कितना है, पैंतीस डिग्री है। दिन कितने हैं, तीन है, कितना है औसतन कितना है, पैंतीस है। टोटल योग निकालोगे तो तीन मल्टीप्लाई हो जाएगा, पैंतीस यहाँ कितने होते हैं, एक सौ पाँच होते हैं। फिर बोलता है ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, ठीक है, ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे का टेम्परेचर है कितना है, बत्तालीस डिग्री है। दिन कितने हैं, तीन है। टोटल निकालोगे कितना हो जाएगा, टोटल टेम्परेचर कितना हो जाएगा, बत्तालीस गुना तीन कर दोगे, ठीक है, कितना हो जाएगा, बत्तालीस यहाँ कितने होते हैं, बत्तालीस यहाँ एक सौ छब्बीस आपके होते हैं। अब बोलता है कि हमें बाद में पता लगता है तो जो ट्यूसडे है, ट्यूसडे जो है यानी गुरुवार जो है उसका टेम्परेचर एक सौ, अ, कितना है, इकतीस डिग्री है। अब ट्यूसडे किस में आ रहा है, ट्यूसडे यहाँ पर आ रहा है, तो ट्यूसडे जो है एक सौ छब्बीस में ऐड है, तो एक सौ छब्बीस में इकतीस माइनस कर दो, कितना आ जाएगा, ये आपका पचानवे आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पचानवे आ जाएगा। अब आपको बोला क्या हुआ है, बोला है कि आपको बताना है सोमवार का टेम्परेचर क्या होगा, और याद रखें ये पचानवे जो है, पचानवे किसका किसका टेम्परेचर है, ये आपका ट्यू-, ट्यूसडे, ठीक है, ट्यूसडे और वेडनेसडे का, ट्यूसडे और वेडनेसडे का है। तो हमारे पास 105 जो है ये तीन दिन का है, यानी मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे का है। ट्यूसडे और वेडनेसडे का निकाल दोगे मंडे वेडनेसडे में से, यानी 105 में माइनस कर दो पचानवे, तो मंडे का निकल जाएगा। 105 में माइनस कर दिया पचानवे, कितने बचा, 10 बचा, तो 10 डिग्री जो रहेगा ये किसका टेम्परेचर होगा, मंडे वाले दिन का टेम्परेचर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी टीम में 12 खिलाड़ियों की औसत आयु 125 है, यदि कप्तान की आयु भी सम्मिलित कर ली जाए तो औसत आयु एक बढ़ जाती है, तो कप्तान की आयु ज्ञात कीजिए। 12 खिलाड़ी, 25 औसत आयु, टोटल आयु कितनी, 12 मल्टीप्लाई 25, जल्दी से करो, 12 25 कितने होते हैं, 12 से 25 कितने होते हैं, 300 आपके होते हैं, ठीक है। मल्टीप्लाई करके नहीं बताऊंगा, कर सकते हो। अब बोलता है कि एक खिलाड़ी और आ गया, यानी कैप्टन को सम्मिलित कर लिया तो खिलाड़ी कितने हो गए, 13 हो गए। औसतन आयु एक बढ़ जाती है, यानी 25 की कितनी हो जाएगी, 26 हो जाएगी। अब टोटल निकालो, 13 प्लस 26 कितने होते हैं, 13 प्लस, माफ़ करें, 13 मल्टीप्लाई 26 कितने होते हैं, 13 मल्टीप्लाई 26 कितने होते हैं, जल्दी से आइए, 338 आपके होते हैं। तो पहले जो थी 300 में कप्तान की आयु सम्मिलित नहीं थी, 338 में कप्तान की आयु सम्मिलित है यानी मिलाई गई है, तो 338 में 300 माइनस कर दो, कितना आ गया, 38 आ गया। तो कैप्टन की आयु क्या होगी, कैप्टन की आयु होगी 38 वर्ष। ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम एक काम को 4 दिन में करता है, उसी काम को 12 दिन में करता है। देखिए रहीम होगा, रही नहीं होगा, रही उसी काम को या रहीम मान लो, रहीम उसी काम को 12 दिन में करता है, दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे, राम और रहीम, राम ठीक है, राम लिख लेता हूँ और ये रहीम है, 4 दिन में और 12 दिन में टोटल काम कितना होगा, 12 होगा, यानी एलसीएम 12 आ जाएगा। राम का एक दिन का काम कितना होगा, चार तिया कितने होते हैं, चार तिया कितने होते हैं, 12 होते हैं, 12 एकम 12, यानी रहीम का एक दिन का काम कितना होगा, 12 एकम 12, 1 होगा, ठीक है। राम का एक दिन का काम 3 है, तो रहीम का एक दिन का काम 1 है, दोनों को प्लस कर लो कितना आ गया, 4 आ गया। टोटल काम आपके पास 12 है, तो डिवाइड कर दो, चार तिया कितने होते हैं, 12 होते हैं, तो राम और रहीम उस काम को 3 दिन में टोटल कर देंगे, यानी समाप्त कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 60 भैंसों को एक चारागाह 40 दिन तक चराने के लिए 180 रुपये किराया देना पड़ता है, ठीक है। 60 भैंसों को एक चारा चराने के लिए, ठीक है, चा, चारागाह जो है चराना है 40 दिन के लिए, तो वो 180 रुपये किराया देता है। तो भैंसों की संख्या आपको बतानी है, तो कितनी भैंसें 20 दिनों तक, 20 दिनों तक चराई जाएं कि किराए के रूप में 135 रुपये भुगतान करना पड़े।
ये भी क्वेश्चन किस तरह हो जाएगा, M one D one T one W one equal to M two D two और टी टू और डब्ल्यू टू। यहाँ पर याद रखें एम जो आएगा आपकी भैंसें आएगी कितनी है, साठ हैं। टी यानी दिन आपको दिए हुए हैं कितने हैं, टी आपको, डी आपको दिए हुए कितने हैं, चालीस हैं। टी आपके पास टाइम नहीं दिया हुआ, ठीक है, याद रखें टाइम नहीं दिया हुआ है तो टाइम नहीं आएगा। अब डब्ल्यू आपके पास क्या दिया हुआ, काम आपके पास दिया हुआ, ठीक है, काम जो आपको रुपए में दिया हुआ काम जो है, ठीक है, उस काम के बदले एक सौ अस्सी रुपये मिलते हैं, तो काम आपका एक सौ अस्सी आ गया, यानी ये नीचे आ जाएगा, डब्ल्यू वन आ जाएगा। अब इसी तरह आपको एम वन ज्ञात करना है, एम टू ज्ञात करना है, टी आपको दिया हुआ कितना है, बीस है, कितना है, बीस है, और डब्ल्यू टू आपके पास एक सौ पैंतीस है। काटो जल्दी से, बीस से कटा चालीस दो आ गया, जीरो से जीरो कटा छः से छः तिया अठारह कट गया, तीन से कट जाएगा, तीन से कितना कट जाएगा, तीन से पैंतीस आपका कट जाएगा, तो तीन से कटेगा चार तिया बारह, चार कैरी एक पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, कितना आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा। पैंतालीस को दूसरी साइड ले जाओगे तो पैंतालीस गुणा दो कितने होते हैं, पैंतालीस गुणा दो कितने, नब्बे। तो एम टू यानी भैंसों की संख्या कितनी आ जाएगी, भैंसों की संख्या नब्बे आ जाएगी। तो भैंसें कितनी चाहिए, नब्बे भैंसें चाहिए, ठीक है, नब्बे भैंसें चाहिए। बीस दिन में उस चारागाह को समाप्त कर देंगी जिसका भुगतान एक सौ पैंतीस रुपये करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घड़ी ग्यारह सौ चालीस रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को पाँच प्रतिशत की हानि होती है, चार प्रतिशत लाभ कमाने के लिए घड़ी की कीमत कितनी होगी। मान लो घड़ी की कीमत है यानी सौ रुपये, पाँच प्रतिशत हानि पर बेचोगे कितनी, पाँच प्रतिशत हानि पर बेचोगे कितने की बेचेगी, पचानवे रुपये की बेचेगी। फिर मान लो कि इस घड़ी की कीमत है सौ रुपये, उसे लाभ में बेचना है तो पाँच प्रतिशत लाभ पर बेचेंगे तो कितने की बेचेगी, कितने की बिकेगी, एक सौ पाँच रुपये की बिकेगी। आपको विक्रय मूल्य या सेलिंग प्राइस ज्ञात करना है तो सेलिंग प्राइस के लिए होता है क्रय मूल्य वटा क्रय मूल्य, माफ करें, क्रय मूल्य मल्टीप्लाई जो दूसरे नंबर का, ठीक है, दूसरे नंबर का क्रय मूल्य ज्ञात करा है वो ऊपर आएगा, एक सौ पाँच आपको ऊपर आएगा। जो पहले नंबर पर का क्रय मूल्य जो था या परसेंटेज निकाला था वो नीचे आपका आएगा। क्रय मूल्य कितना था, ग्यारह सौ चालीस मल्टीप्लाई एक सौ पाँच बटा पचानवे। काटो, पाँच से कटेगा कितने से, पाँच से काटोगे तो कितने से कटेगा, पाँच से कटेगा उन्नीस आएगा, पाँच से कटेगा इक्कीस आएगा, उन्नीस छिके नौ छिके चौरावन होते हैं, नहीं चार आ रहा है तो नौ उन्नीस छिके, उन्नीस छिके कितने होते हैं, उन्नीस छिके एक सौ चौदह होता है, उन्नीस छिके एक सौ चौदह तो यहाँ पर साठ आ गया, कैरी जीरो कैरी आ गया।
बचा क्या, 21 मल्टीप्लाई छः, इक्कीस मल्टीप्लाई साठ, तो छः कम छः, छः दूने बारह, छः कम छः, छः दूने बारह, कितना आ गया 260 जो है इसका राइट आंसर होगा। कितना, माफ करें 1260, 1260 जो है इसका राइट आंसर होगा। यानी पा-, पाँच प्रतिशत का लाभ के कमाने के लिए उस घड़ी को 1260 रुपये में बेचना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ बकरियां तथा कुछ मुर्गे हैं, यदि उनके सिरों की संख्या 42 है और पैरों की संख्या 138 है तो बकरियों की संख्या कितनी रहेगी। अब याद रखें, बकरी मुर्गे, बकरी और मुर्गे बोलता है कि बकरी मान लो, ठीक है, मान लो कि सिरों की संख्या 42 है, तो मान लो कि बकरियों की सिरों की संख्या है 42, पैरों की संख्या कितनी होगी, ठीक है, पैरों की संख्या कितनी होगी, 4 होगी, ठीक है। तो बकरियों के पैरों की संख्या टोटल कितनी हो जाएगी, 42 सिर है, मल्टीप्लाई 4 करोगे कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस आपका आ जाएगा। अब मानो कि मुर्गों की, मुर्गे जो हैं उनकी पैरों की संख्या कितनी है, 42 है, माफ करें उनके सिरों की संख्या कितनी है, 42 है, पैरों की संख्या कितनी होगी, मल्टीप्लाई 2 कर दोगे तो पैरों की संख्या भी ज्ञात हो जाएगी, वो कितनी हो जाएंगे, ये आपकी 84 हो जाएंगे। अब बकरी के पैरों की संख्या एक सौ अट्ठाईस है, मुर्गी के पैरों की संख्या एक सौ चौरासी है, तो यहाँ पुट कर दो, यहाँ कितनी आ जाएगी एक सौ अट्ठाईस बकरी की, मुर्गों की कितनी 84। अब आपके पास पैरों की संख्या यहाँ पर कितनी दी हुई है, 138 दी हुई है, तो इसे यहाँ पर लिख लो, ठीक है, नीचे लिख लो सेंटर में। अब इन्हें जो है क्रॉस मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करना है, क्रॉस करो, ठीक है, क्रॉस करो, अंतर निकाल दो इन दोनों का। तो एक सौ अट्ठाईस में 138 निकालोगे यानी अंतर निकालोगे तो यहाँ पर क्या आएगा, एक सौ अट्ठाईस में एक, ठीक है, एक सौ अट्ठाईस में 138 निकालोगे कितना अंतर आएगा, 30 का अंतर आएगा। 84 में से, ठीक है, 84 में से 138 निकालो तो कितने का अंतर नहीं आएगा, 54 का अंतर आएगा। अब इन्हें डिवाइड कर दो, कटते हैं, ठीक है, इन दोनों को जो है डिवाइड कर दो, कट जाते हैं, 2 से कटेगा कितना, 27 आएगा, 2 से कटेगा कितना, 15 आएगा। अब नहीं कट रहा तो ये आपके पास राइट आंसर है 47, ठीक है, 27 और 15 जो है आपके पास राइट आंसर है। नहीं, बकरी के क्या पूछा है, बकरी की संख्या कितनी होगी, तो बकरी की संख्या होगी 27 और मुर्गी की, मुर्गी जो है उसकी संख्या कितनी होगी, मुर्गी की संख्या होगी 15। ये बस इतना सा था क्वेश्चन आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई धनराशि दस प्रतिशत दस वर्ष में दो गुना हो जाती है तो ब्याज की दर क्या होगी? कोई राशि है, माना सौ रुपये है, कितनी हो जाती है दस वर्ष में, कितने वर्ष में, दस वर्ष में कितनी दो गुना हो जा रही है, तो ब्याज कितना पड़ा, सौ रुपये का ब्याज पड़ा, तो ब्याज है सौ रुपये, यानी S I equal to P R T. आपके पास ब्याज आ गया सौ रुपये, मूलधन आपके पास दिया हुआ है, टाइम आपके पास दिया हुआ है, दर निकाल लो, सौ गुणा, माफ करें, सौ बराबर है सौ गुणा दस गुणा टी, आप आर आपको ज्ञात करना है बटा सौ, दस से सौ से सौ कटा, दस से जीरो कटा, आर कितना आ गया, आर आपके पास दस आ गया, तो राइट आंसर क्या रहेगा, दस इसका राइट आंसर रहेगा। बोलता बारह व्यक्ति चार दिन में बारह कुर्सियां बना सकते हैं, तो आठ व्यक्ति आठ कुर्सियां किस दिन में बनाएंगे? इसमें one one, M one D one और टी टू वाला फार्मूला होगा। अब याद रखें कुर्सियां जो है, ये कुर्सियां जो है टाइम नहीं है, ये तो आपको पता है। कुर्सियां जो है क्या है, ये वर्क है, कुर्सियां आपकी वर्क है, तो डब्ल्यू वन आपका बारह आएगा और डब्ल्यू टू आपका आठ आएगा, यानी बारह गुणा चार बटा बारह बराबर है आठ बटा आठ, आठ बटा आठ और डी आपको डी टू आपको ज्ञात करना है, चार से आठ से आठ कटा, बारह से बारह कटा, डी टू कितना आ गया, डी टू आपके पास चार आ गया। सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 120 के कितने भाजक होंगे। अब भाजक ज्ञात करना है तो भाजक के लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा, 120 को डिवाइड करो, ठीक है, 120 को डिवाइड करो, दो से काटा साठ, दो से काटा तीस, दो से काटा पंद्रह, तीन से काटा पाँच और पाँच से काटा एक, ठीक है। <clears throat> अब एक दो तीन, दो कितनी बार है, तीन बार है, तो दो की पावर कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी। तीन कितनी बार है, एक बार है, तीन की पावर कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी। पांच कितनी बार है, एक बार है, तो पांच की पावर कितनी आ जाएगी, एक आ जाएगी। अब जब भी भाजक बोला हुआ हो, याद रखें, जब भी आपको भाजक ज्ञात करना हो तो जितनी भी संख्या होती है, जितनी उनकी पावर आती है, वही आपको लेनी होती है, ठीक है, वही आपको लेनी होती है। यानी यहाँ दो की पावर तीन है, इसमें एक प्लस कर देना है, कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तीन की पावर एक है, इसमें प्लस एक कर देना है, ये भी कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। अब पाँच की पावर एक है, एक में एक प्लस कर दो कितने हो जाएगी, दो हो जाएगी। अब चार प्लस दो प्लस दो कर दो कितना हो जाएगा, माफ करें, चार मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई दो। आपको जो है बस ये करना है, इनकी पावर लेनी है उसमें प्लस एक कर देना है, इसकी पावर लेनी है उसमें प्लस एक कर देना है, इसकी पावर लेनी है, जितनी भी पावर होगी उसमें प्लस एक कर देना है और उन्हें मल्टीप्लाई कर देना है। दो चुके दो दूनी चार, चार चौके कितने होते हैं, सोलह होते हैं, तो सोलह आपका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन हजार का दस प्रतिशत वार्षिक दर से तीन वर्ष का मिश्रण धन कितना होगा? अब मिश्रण धन पूछा हुआ है, याद रखें तीन हजार रुपये है, दर दी हुई है, आपको सीधा मिश्रण धन पूछा हुआ है, तो यहाँ पर आपका चक्रवृद्धि ब्याज का नहीं पूछा हुआ है, साधारण ब्याज का पूछा रहेगा। अब साधारण ब्याज का फॉर्मूला आपको पी आर टी पता है, हंड्रेड, तो तीन हजार मल्टीप्लाई दस मल्टीप्लाई तीन बटा कितना सौ आ गया। इस तरह से कर सकते हो। इस तरह से करोगे तो जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या आएगा। अगर शॉर्ट तरीके से इसे करना है, ठीक है, जब भी आपको मिश्रण धन ज्ञात करना हो और आपको पास टाइम भी दिया हो, मिश्रण धन टाइम भी दिया हो, पी भी दिया हो, सब कुछ दिया हो, तो आपको बस शॉर्ट तरीका क्या करना है, आपको पी तो दिया है, ठीक है, आपको पी का कितना तीन हज़ार दिया हुआ है, आपको बोला हुआ है तीन वर्ष और वार्षिक दर कितनी बोली हुई है, दस प्रतिशत बोली हुई, यानी एक साल में भी दस प्रतिशत की दर आएगी, दूसरे साल में भी दस प्रतिशत की दर आएगी, तीसरे साल में भी कितनी की आएगी, दस प्रतिशत की आएगी, यानी तीन साल में कितनी प्रति, कितने प्रतिशत की रहेगी, तीस प्रतिशत की दर रहेगी। अब आपको कुछ नहीं करना है, थ्री हंड्रेड यानी पी मल्टीप्लाई कितना कर देना है, सौ प्लस जो आपका आर आएगा, जितने भी साल का बोला हुआ है तो उसे आपको डिवाइड करके कर देना है, यानी एक साल का बोला होता तो दस प्लस करते हैं, दो साल का बोला होता तो बीस करते, जितनी भी दर आपको बोली, तीन साल का बोला होता तो तीस प्लस कर दो तो एक सौ तीस हो जाएगा, तो तीन सौ तीन हज़ार मल्टीप्लाई तीन हज़ार मल्टीप्लाई एक सौ तीस काट दो, दो जीरो से दो जीरो कटा तो तीन सौ मल्टीप्लाई एक सौ तीस, तेरह तक कितने होते हैं, उनतालीस होते हैं, उनतालीस के दो जीरो कैरी आ जाएंगे, कितना हो जाएगा उनतालीस सौ आपका हो जाएगा, कितना हो जाएगा उनतालीस सौ आपका हो जाएगा, कितना हो जाएगा उनतालीस सौ आपका राइट आंसर रहेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी समकोण त्रिभुज की लंबाई 12 सेंटीमीटर आधार 5 सेंटीमीटर हो तो उसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी। ये समभुज होती है आपकी, ठीक है, ये आधार आ गया, ये लंबाई आ गई, विकर्ण ज्ञात करना है तो विकर्ण स्क्वायर इक्वल टू लंबाई स्क्वायर प्लस क्या आधार स्क्वायर, इस तरह से फॉर्मूला आता है, यानी बारह का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर कितना होता है जल्दी से बताइए, बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौतालीस, एक सौ चौतालीस प्लस पच्चीस कितना आएगा एक सौ उनहत्तर, और विकर्ण का स्क्वायर, स्क्वायर दूसरी साइड गया तो अंडर रूट बन गया, एक सौ उनहत्तर जो होता है किसका अंडर रूट होता है, तेरह का अंडर रूट होता है, तो विकर्ण कितना आ गया, विकर्ण आपका तेरह आ गया, क्या आएगा मीटर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विद्यालय में लड़कों की संख्या तीन बटा पाँच है, तीन बटा पाँच है तथा लड़कियों की संख्या छह सौ है, तो लड़कों की संख्या क्या होगी। अब ध्यान से देखना, तीन अनु तीन बटा पाँच वाला हुआ लड़कों की संख्या, और दो बटा पाँच किसकी आएगी, लड़कियों की संख्या। इसे हम किस तरह से लिख सकते हैं, लड़के और लड़कियां, ठीक है, लड़के और लड़कियों का अनुपात तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो में भी लिख सकते हैं। और दो अनुपात जो है लड़कियों की संख्या हमें संख्या में दी हुई है, यानी दो अनुपात जो है किसके बराबर है, 600 के बराबर है। एक अनुपात कितने के बराबर हो जाएगा, बटा दो कर दो कितना आ जाएगा, 300 आ जाएगा। एक अनुपात आपका कितने के बराबर है, 300 के बराबर है। लड़कों का अनुपात कितना है, तीन है, तो तीन मल्टीप्लाई तीन सौ कर दो कितना आ जाएगा, 900 आपका आ जाएगा। तो लड़कों की संख्या कितनी हो जाएगी, 900 आपकी हो जाएगी। लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, सोलह की पावर तीन बटा चार। अब सोलह को दो मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई दो दो, इस तरह से लिखोगे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, इस तरह भी सोलह होता है। तो ये क्या आ जाएगा, दो की पावर चार मल्टी, ठीक है, मल्टीप्लाई तीन बटा चार, ठीक है, इस तरह से लिखते हो। चार से चार कटा, दो की पावर तीन आ गई, तो तीन गुणा तीन गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, तो तीन दो को तीन बार गुणा करो कितना आएगा, दो दूनी चार, दो चौके आठ, कितना आएगा, आठ, इसका राइट आंसर आएगा। जल्दी से दोस्तों बताइए, रीजनिंग और मैथ के जोड़कर बीस में से कितने क्वेश्चन आपके सही थे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, जल्दी से अपना स्कोर जो है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। कोई भी क्वेश्चन गलत बताया हो इसके लिए माफ़ कीजिएगा। बाकी आपको अपना ध्यान रखिए, अपने घर वालों का ध्यान रखिए। स्कोर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।